तो बाई ताराचन देख दिखां की बात कुँँआ चेत्र कीज़ बाई साब तो बाई एक बीननी की डिख गाई चेत्या तो साफ़ध बाई काम दंता को ध्यानी कोँटरू मा काय करूं काय काय है तो कच था रिखाए चाहिकर, फटकार काय काय की वाय है जिते को ऊस साथू जी। शंसकार जाना पाप और रयाकि विलान साथ। तो बैट भाप जोः कि करीब ऐे। सभ्याकर ले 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 झाएwow सभ्याग вт आगकी बासुन कि जिब बदने को ऊठ्र मन की क्वेऊ करे जोडी जो मां तो करी अकरत रही दर गरीब न छोडी आव बजन को ठर मन की क्यों कर जोरी रे उंचो माठो क्या कर ते देगरे बन जोरी तो तारा जो देंको अब आज वे छोरी रॉन काहे ़िवा इस आप भॉबि खाय कच मारे बले को बाठो रे मुची चौत ते र्याडोवे चाहि मारो गर डूंडो बक जाव पन छोरो तो नोक र्याडोवे मारे बले को बाठो रे मुची चौत ते र्याडोवे चाहि मारो गर डूंडो बक जाव छोरो नोक र्याडोवे चोरो नोक र्याडोवे चाहि मारो बक जाव पन छोरो नोक र्याडोवे तो वाई तारातन छोरी को बाप समझरी कोन पन फेर समझा जेजा समझा भाई समझा आपन दो फ्रत्च समझा बाप कच घर डूंडा जे मीन बे क्याँ पाच कुन आव गोयाटो काईल बे खोदे थे बेरी कावी याँ लाक को खाटो कर डूंडा जे मीन बे क्याँ पाच कुन आव गोयाटो काईल बे खोदे थे बेरी कावी याँ लाक को खाटो बे जाँ लाक को खाटो तो बेटी को बाप फेर काई किये थे चागर में जागी तुमाल मली दाखावेगी मारी रोम रोम बक जापन छोरी मारी चन पावेगी चागर में जागी तुमाल मली दाखावेगी मारी रोम रोम बक जापन छोरी मारी चन पावेगी जापन छोरी मारी चन पावेगी तो समझा बड़ो काई समझावेचे केसे भी या ये वेका कर रोम गितों खाबो बावेचे जिनको मन लालत मैं भसगो जिन्डे कुण चेन पावेचे जिन्डे कुण चेन पावेचे जिन्डे कुण चेन पावेचे जिन्डे कुण चेन पावेचे हाएजिए कि जिन्डे की कुण चेन पावेचे कि जिन्डे की जिन्डे कावेचे जिन्डे का लगावेचे अब चोरी का बाप के थोड़ी थोड़ी समझ भाई जर काए घरीज है काए कियो वह भी बत्ता भाई भाया का चमूंचो मां तो कर ले तो मुने पड़ जाती बारी मां तो मारो देखोंगो बरो बुर ठीडो आख्या खोल दी मारी मां तो मां तो कर ले तो मुने पड़ जाती बारी रे देखोंगो बेरो बरठे काणो आख्या खोल दी मारी मारी थारो गर डूंडो भी बच जागो ये जत और बच जागे रही जत और बच जागे जत जागे रही जत और बच जागे जन जन को मोताज जाकन देगो सारो पाच तू जीवे गोज तर तो करजो को चुक धारो करजो को चुक धारो करजो को चुक धारो करजो को चुक धारो करजो जागे लगार।